पानी का कोई रंग नहीं होता क्योंकि उसमें सिर्फ मिनरल्स होते हैं लाल रट कनिकाओं के कारण खून का रंग लाल होता है लेकिन दूद का रंग सफेद क्यों होता है आखिर दूद में ऐसा क्या खास होता है जो उसके रंग को सफेद बना लेता है तो आईए इस विडियो में हम ये जानते हैं कि आखिर दूद सफेद रंगा ही क्यों होता है यहां ध्यान देने वाली बात यह है कि हम दूद की बात कर रहे हैं केवल गाय, भैस या फिर किसी विसेश प्रानी की बात नहीं कर रहे हैं प्रकृती का बड़ा ही अनोखा फाउनुला है सभी प्रकार के प्रानीों के दूद में फॉस्फो प्रोटीन पाया जाता है जो कैलसियन कैसीनेट के रूप में रहता है कैसीन प्रोटीन के कारण ही दूद का रंग सफेद होता है इसका रंग सफेद से लेकर पीला तक हो सकता है अगर simple language में बात की जाए तो दूद में calcium होता है इसलिए दूद का रंग सफेद होता है तो यह जानकारी आपको कैसी लगी? आप लोग प्लीज कमेंट करके ज़रूर बताईएगा और अगर ऐसे सवाल आपके दिमाग में भी आते हो तो आप हमें कमेंट कर सकते हो जये